Hello Students. Welcome Through Future Enterprise Academy YouTube notifications nego करें, आका स्वागत करें हैं, हमारे YouTube चैनल पर फ्यूचर डिफेंस आज ढस करने वाले हमारे उसी Coffee सेशन की जहां पर हम चल रहेते हैं कि हम लोग र师 है कि हम लोग पूस्ट करने के लिदिक हैं और वह बहुत अच्छे से करने EXH बहुत अच्छे से कब होगी जब अपने रेगुलर स्टॉडि में रेगुलर क्ला से प्रॉसस में और तक के उन्चे से समझ पायें बात करते हैं कल हमने डिसकस किया था चोटो वहुत सुन्दर है यह क्या है जुसमें किसी की तारीफ कर रहे तो बुराई कर रहे हैं यह बहुत गंदा है इसमें से बद्बू आरे जो भी वर्ड हम किसी भी चीज को डिफाइन इसकी स्पैशलेटी बताने के लिए कर यूज करते हैं वो अपनी द्रवान में क्या कहलाता है एड्जेक्टिव जिसे प्यॉर हिंदी में अगर हम बात करें तो क्रिया विशेशन कहा जाता है जो किसकी विशेश् रिष्ता बताते हैं यानि यह यहां के किसका इस्ते this को अनुझेट है वह हम किसके लिए इस्ते हैं तो यह इंट। के तोर पर इस्तमाल करें for example जैसे मैंने बूला बाबर वॉस अ ग्रेट वर्यर को यहां पर हमने क्या देखा बाबर वाज़ गृट यह ग्रेट होड़ है युद्धा तो लेकिन कैसा है महाल युद्धा कौन है बाबर के बारे में क्या किया जा रहा है बताया जा रहा है तो अब हमारे चल बात कर चुके तो यहां पर हमने देखा कि यह सारा हमारा क्या रहेगा adjective and its types पे आजाएगा चलिए अब चलते हैं adjective of quality quality का मतलब क्या होता है अभी मैंने बताया कि quality का हमेशा मतलब किसी की तारीफ करना नहीं होता यानि कि अच्छाई नहीं होती है बुराईयां भी एक इनसान की क्या होती है quality होती है अब चाहे अच्छा नहीं है चाहे वह दिखता अच्छा नहीं है चाहे वह चलता अच्छा नहीं है या फिर उसका appearance मतलब कि कपड़े पहनने अच्छे नहीं है या वह कोई बीचीज है जिसके अंदर कोई बुराईया अच्छाई है वह क्या कहला आता है एड्जेक्टिव क्या लाता है तो चलिए डेफिनेशन देखते है एड्जेक्टिव क्वालिटी जिसे प्यॉर हंदी में कहा जाता है गुण गुण का मतलब आप समझते हैं वेड्जेक्टिव जो नाउं के गुण या दोश या उसकी खासियत और उसकी बुराई उसके हमारा आड्जेक्टिव आफॉर्टि क्योंकि वो इंसान जो इमानदार है उसके लिए हम यूज करें एडटिव एक इग्जेक्टिव आपके सामने लिखा था उसी से बात करते हैं बाबर was a great warrior तो यहां हमने बात की कि बाबर जो था great mahan क्या था योध्धा था अब यहां पर बाबर पर दो नाउन है one noun is बाबर and another noun is warrior, warrior भी एक नाउन है this is a proper noun, this is a common noun तो अब हमने बात करी warrior, इस noun के बारे में यानि इस noun से पहले अगर किसका use हो रहा है वो कहलाता है attributive, attribute का मतलब जो before noun के इस्तमाल हो रहा है वो कहलाएगा attributive, for example Solomon was a wise king, तो king यहां पर last noun है Solomon proper noun है, लेकिन यहां पर wise किसके आगया रहा है king के आगया रहा है, तो यानि कि adjective को जब हम किसी noun के पहले use करते हैं तो वो कहलाता है attributive use यानि उसका कौन सा use हो गया, attributive use हो कहलाता है तो यहां ते का आपको समझ में आ गया हो कि attributive क्या होते हैं, अब आते हैं last प्रेडिकेटिव, प्रेडिकेटिव क्या होता है प्रेडिकेट पार्ट अगर याद हो, sentence में हम बात करते हैं प्रेडिकेट, ओके, what is the meaning of प्रेडिकेट, प्रेडिकेट प्रेडिकेट इस comprises of two वन पार्ट इस वर्ब और अनदर पार्ट इस अब्जेक्ट यह हमने बात की थी हमारे शुरुआत की क्लास में जब हमने start किया था हमारा grammar जो हमारा regular live session था वर्ब, प्रेडिकेट का मतलब वर्ब और कौन सा object पार्ट तो अब आपको ध्यान रखना है प्रेडिकेटिव का मतलब जब किसी adjective को वर्ब के बाद और object से पहले इस्तिमाल यानि वर्ब के बाद चलो छोड़ो बाकि सब वर्ब के बाद इस्तिमाल करते हैं तो वो कहलाता है प्रेडिकेटिव पार्ट यानि कि तो वैदर इस इसके बाद क्या रहा है pleasant अपने आपने क्या है it's an adjective क्योंकि ये खासियत बता रहा है तो जब हम किसी adjective को वर्ब के बाद इस्तिमाल करते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं प्रेडिकेटिव यूज कहते है यानि वो कौन सा यूज कहलाएगा उसका प्रेडिकेटिव यूज को हमने दो यूज़ेज देखे adjective के attributive and predicative. Attributive is before noun and predicative is after the verb. तो यहाँ पर हमें समझ में आ गया है इसका use. Next हम topic की बात करते हैं proper adjective. प्रॉपर अड्जेक्टिव देखें क्या होता है प्रॉपर यानि की व्यक्ति बाचक समझ के यानि फिक्स है किसी प्रॉपर किसी खास की बात करें यानि कि जब हम कोई adjective. नाउन में हमने क्या बुला था नेमिंग वर्स नाउन होते हैं जल हमने बुला था naming words जो हमारी class थी उसमें नाउन की बात पिरें नाउन में हमने टाइप पड़ा था that is proper noun पड़ा था अब proper noun क्या होता है बच्चे proper noun का मतलब होता है जो special name जिससे हमारी पहचान है जिससे बुद्ध है इंडिया और इनकी चीज लेकर हमने कुछ इसकी खासित बता दिया की nationality वर्ड क्या होगा इंडियन हो गया ब्रिटेन की nationality वर्ड क क्या हो जाएगा ब्रिटेश हो गया ठीक है जर्मन हो गया है तो ऐसे में जब हम किसी प्रॉपर नाउन को लेकर एक एड्जेक्टिव बनाते हैं यानि प्रॉपर नाउन से हमने एड्जेक्टिव बनाया तो वो क्या कहलाता है प्रॉपर एड्जेक्टिव कहलाएगा ठीक है तो प्रॉपर एड्जेक्टिव है जैसे प्रॉपर नाउन से बनने वाले एड्जेक स्वार और इंडिया से बना हुआ है मालेशिया लेसिया से बना हुआ है है थो ऐसे वर्ट्स को हम क्या कहेंगे प्रॉपर एड्रे किसे कहते हैं एड्जिक्टिव की बात है सारी चीज़े क्वांटिटी पर चलती है क्वांटिटी की बात हो रही है मेरे को चॉकलेट चाहिए दस पचास कितनी खिला लो आइस क्वांटिटी तो मैंने बढ़ाती है कि बाद जितने जीरो आप बढ़ाते जाएंगे इसे चलता जाएगा तो इसको हम क्या कहेंगे क्वांटिटी जो होता है यह जिसमें परिमान यह उसको नापना मेजिरमेंट करने के लिए किसी चीज को देखते लिए उनके लिए जो वर्ड इसनमाल होते हैं वह होते हैं quantity adjective of quantity जैसे word है some, enough, very इसी हिसाब से no तो इन some, enough, sufficient, no ऐसे adjectives हैं जो हमें quantity बताता है for example जैसे मैंने लिखा there is no milk in the jug तो जग में कोई milk नहीं है तो नहीं है यानि no, no क्या बता रहा है वो word बता रहा है quantity को कि कुछ भी नहीं है दूद के नाम पर तो यानि यह हो गया मेरा adjective of quantity इसी तरीके से मैंने बोला there are many students in the class तो यहाँ पर कौन सा word है जो quantity बता रहा है many, many word is showing quantity, many word यहाँ पर show क्या कर रहा है quantity show कर रहा है तो I think यहाँ तक सबको समझ में आगया होगा कि adjective of quantity क्या होता आगे चलते है next पे adjectives of number अब adjective of number क्या होता है number का मतलब दो तीन तरीके से हो जाता है जिसमें हम one two three की बात करेंगे जिसमें हम first second third की बात करेंगे जैसे यह दो तरह क्या होता है definite and indefinite definite की बात करें तो वह होता है जो fix है जैसे मैंने बोला I have two brothers तो fix है कि मेरे कितने भाई है दो है there are 70 students in the class तो 70 word क्या हो गया fix हो गया तो जहां पर हम दे रहे हैं there are 37 students in the class तो यह क्या है number कैसा है fix है definite है तो where we are giving the definite number जहां पर हम definite number दे रहे है fix बता रहे हैं कि इतने ही लोग है जैसे मैंने बोला I have two brothers तो मैं यहां पर quantity बता रहे हूं number बता रहे हैं तो number में मैंने two का बोला तो two यानी मेरे fix हैं कि तो भाई है तो यह definite number मैंने दे दिया तो इसको बोलेंगे definite adjectives ठीक है अब हम बात करते हैं indefinite indefinite जो होते हैं इनमें वो होते हैं जिनमें हम fix number नहीं बताते हैं लेकिन हम उसको लिखते हैं जैसे अब यह दो तरह के हैं cardinal and ordinal cardinal की बात करते हैं जैसे इसमें few and several आता है sorry indefinite में तो few and several है क्योंकि हम इसमें number नहीं बताते हैं यहां पर हमने few words जो देखा है few girls some people ऐसे words को हम जिसमें definite fix number नहीं दे रहें उनको हम क्या कहेंगे indefinite articles कहते हैं quantity of number अब आते है cardinal adjectives and ordinal क्या होता है cardinal and ordinal बहुत अच्छे हैं अब देखो क्या से cardinal का meaning की बात करते है one two three these are numbers यह numerical value में तो numbers है sorry number जल्दी लिखने के चकर में और जल्दी बोलने के चकर में अर्थ का अनर्थ हो जाता है चलिए number यह है हमारे numbers one two three four five six seven eight nine ten अना अब इसी को मैंने अगर spelling में लिखा one two three यानि spelling में one one two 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 three तो यह क्यालाते है cardinal बच्चे ठीक है ना यह क्या क्या क्यालाएंगे cardinals क्यालाते है cardinals में इनकी spellings में हम लिखते हैं वहीं पर तो यहां तेक समझ भाये हैं जैसे he has four pen he has two books तो यह हो क्या अब हम आगे आते ordinal ordinal क्या होते हैं जब हम इनके orders को बताते है order का मदा आप समझते हैं जैसे he always comes at first rank या first position तो यानि वह हमेशा first position पर आता है तो जहां पर हम इसी one two three को कैसे लिखते हैं first second और या third के रूप में लिखते हैं ऐसे लिखते हैं 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 100 तक का तो वह क्या कहलाता है cardinal कहलाता है the first chapter of this book is on verb और एक चीज हमेशा ध्यान रखें जब भी ordinals आते हैं क्या आते हैं ordinals जब भी आएंगे तो इनके आगे हमेशा article the का यूज किया जाता है the first president of India the first prime minister of India the second day of the week is Monday इस तरीके से हम इस्तमाल करते है जैसे the first president of India was Dr. Rajendra Prishad the first prime minister of India was Pandit Jawahalal Nahiru तो इस तरीके से हम बात करते हैं कि latest अब जैसे latest भी वर्ड भी वर्ड पर लेटेस्ट प्राइमनिस्टर पर इंडिया जाता है तो इस तरीके से हमने जहां पर भी word इस्तमाल हो रहा है हमारा first second third यानि one two three का हम sequence यूज करें उनको ordinal adjectives कहा जाता है ठीक है for example अब article की बात करें lesson one is on verb तो यहां पर lesson one आया है इस लिए हमने लेकिन the first lesson is on verb तो यहां पर first के आगे क्या लगाया है आगे चलते हैं next way demonstrative what is the meaning of demonstrating demonstrative का मतलब क्या होता है indicate करना उसकी तरह point out करना demonstrate कर रहे हैं बिल्कुल भी आख्या तो demonstrative adjective और demonstrative pronoun दोनों में छोटा सा difference होता है खलका सा difference है बाकि इन चार को हमने बहुत discuss किया हुआ है कि this that these those क्या काम आते हैं देखो this की बात करूं It's a stylus मेरे पास ईह उन्हा एक's मेरे सा एक है तो यहे क्या हो गया this का use हो गया that होता है दूर रखी वी एक चीज, those होता है दूर रखीunta बहुत सारी चीज और these होता है pass में रखीitelे बहूत सारी बहुत सारी के staircase ङासे करेंगे तो देखे एड्जेक्टिव की बात होगी तो this नाून का इस्तेमाल होगा जैसे this Girl is good that smell is no तो वारंजमना वोरेंज और सॉठ्ट सब्सक्राइम को बहुत है नावन का यहां वांजित नावन का रहे यह और वक्रता का जब दिनी के तो चोटा सा difference है, जादा कोई difference नहीं, एक के बाद noun आ रहा है, तो adjective है, खासित बता रहे हैं, तो adjective है, और अगर हम क्या कर रहे हैं, उसको pronoun के तरह, तो उसके बाद में verb आ जाती है, आगे चलते हैं, शिक्स पे, distribute है, distribute का मतलब क्या होता है, बाटना, चीजों को क्या करना, distribute क अब कितने लोगों में distribute करते हैं, एक तो होता है, वो इंसान, जो कहता है, मैं भी खाऊं और सब भी खाएं, वो होता है, तो वो क्या करेगा, हर एक जने को देगा, पचास लोगों के लिए लेकर आएगा, एक होता है, कहता है, ठीक है, मैं सिर्फ उनको दूँ जो मेरे फे आइस्क्रीम के मारे में, किसी भी पास्वूड के माटीरियल के मारे में, तो हम क्या सोचते हैं, क्या किसी को देना, खुदी खा लेते हैं, क्यों लड़ाई लगानी है, तो उसके लिए आ जाता है, नीदर वर्ड का, या नाइधर जिसे हम इंग्लिश में बोलते है, अब ये भी क्या है, adjective और pronoun, ये दोनों में आता है, demonstrative adjective word भी होता है, demonstrative pronoun word भी होता है, same difference जो हमने अभी distributive, demonstrative में पढ़ा था, same distributive में, each, every, either, neither के just path में, अगर noun आता है, तो वो हो गया adjective, अगर उसमें pronoun के लिए verb आ रही है, या उसके बाद कोई और word आ रहा है, तो फिर हम क्या क रहेंगे, उसको distributive pronoun काएंगे, जैसे, each of the boys to the rest, तो यहां पर, क्या है, prepositional sentence है, seven दाते, interrogative, जब पुलिस वाले पकड़ के ले कर जाते हैं, तो क्या करते हैं, interrogate करते हैं, तो interrogate जो होता है, interrogative word के लिए इस्तमाल किया जाया है, यानि question के लिए, जिसमें हम ask questions, questions कूछते है उसको हम क्या कहेंगे, interrogative कहेंगे, वहाँ पर, जैसे कि अब वही है, interrogative adjective और interrogative pronoun दोनों होते हैं, तो interrogative adjective वो word होता है, जिसके word या wh, जो wh family words है, इन word के बार में, अगर noun आ रहा है, तो वहाँ पर हमेशा क्या होगा, क्या जाएगा, adjective होगा, यानि कि interrogative adjective, और pronoun अगर उसके बाद में, verb आ रहे है, डवलो एच वर्ड के बाद में, किसका इस्तमाल करें, verb का इस्तमाल करें, तो that will be used as interrogative pronoun, तो यहाँ पर हमने देखा, हमारा interrogative adjective, नेक्स्ट में आते हैं, पर आते हैं, पर पॉसिस, पर मतलब मैंने आपको हमेशा बताया, अधिकार, अपना हग जमान उससे relation बताना कि वो किसका है, किसके हक में आता है, उसको हम बोलते हैं, तो possessive adjectives, जो adjectives किसी चीज या किसी भी इनसान से उसका relationship बताते हैं, उसका संबंध बताते हैं, उसको हम कहते हैं, for example my book, your laptop तो जैसे this is my book, यह मेरी book है, तो यहाँ पर यह क्या हो गया, कौन सा हो गया यह हो गया हमारा possessive adjective, this is her book, तो इस तरीके सा, अब आते हैं, comparison of adjectives, comparison of adjectives means, यानि adjectives में degrees होती हैं, degrees का मतलब हो गया, positive, comparative and superlative, ठीक है, तो यहाँ पर तीन तरह के हमारी degrees होती हैं, जिनने हम comparison of adjectives कहते हैं, one is, first one is positive, second one is comparative and the third one is superlative, एक इंसान की कोई भी खासे बताने हैं, एक ही इंसान की बात करें, तो हम positive लगाते हैं, जैसे he is a good boy, अगर हम दो जनों की comparison करें, तो हम comparative degree लगाते हैं, जैसे he is better than you, और अगर सब में से बहुत सौ में से, अर्बो में से किसी एक को चुन रहे हैं, तो हो जाती है, superlative degree जिसमें हम लगाते हैं, superlative degree and plus में एक fix है, article the, superlative degree जब भी आएगी, article the उसके जरूर आगे जरूर आएगा, यह हमेशा एक rule बांग दीचे, इसको fix करना है, अब जैसे कि हमने rule number one देखते हैं, तो अगर कोई adjective comparative degree बनाने के लिए positive degree में लाता है, तो उसे er use करते हैं, और अगर मान दीचे, positive से वो किसमें जा रहे है, superl जैसे bold, bolder और boldest, अब अगर जहां पर भी यह आ रहा है, तो इनके बाद जो fix conjunction होता है, वो then है, और इसकी पहचान है, article the, बस, जादा हमें करना ही नहीं है, यहां से हम लोग इसको fix करते हैं, तो यह चीज हो गया हमारा आज का rule number one, जिसमें हमने एक छोटा सा चीज देखी कि adjective की first degree में है, अगर हम बात करें कि bold, bolder और boldest, इसी तरीके से deep, deeper और deepest, high, higher और highest, strong, stronger और strongest, thick, thicker और thickest, weak, weaker और weakest, इन में एक और खासेत है, जिनको boldness के लिए हम लोगों को तोड़ना नहीं पड़ता, जिन words को, यानि जैसे हम लंबा word नहीं है, beautiful नहीं है, जिसमें 2-3 बार हम ब्रेक लगा कर, बुत भी, beautiful, हना, वो नहीं है, bold है, सीधा bold है, एक ही slack, इसमें एक ही stress नहीं आ रहा, तो ऐसे words के लिए हमेशा जब comparative बनता है, तो ER जुड जाता है, और superlative बनता है, तो EST जुड जाता है, तो students, आज का हमारा rule का, rule number 1 हमने solve किया, और हमने इसके साथ मे देखा है, हमारे सारे types को, कल हम लोग इसको आगे further on करेंगे, आज छोटी सी class रखेंगे, ज्यादा नहीं क्योंकि हमारे electricity का issue बहुत ज्यादा चलने लग गया, क्योंकि अब भी मौसम भी बारिश वाला और ऐसा आ चुका है, तो थोड़ा सा रहता है, तो इसलिए वरना हम पसंद आई होगी, और अच्छी लगें, तो एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर कीजेगा, लाइक कीजेए, इसको शेर कीजेए, और प्लीज सब्सक्राइब करवाईए, अपने सारे दोस्तों के जरी हमारे चैनल को इपिलाइए, थैंक यू सो मार, जया हैं, जया भार कि आई हूँ, आउन कर दोसुछारान मीद करतो ह BCL, टह सहीं जरी हमारे चैनल के दो यदिए। all आका हे चैनल.